राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है आईना। आज ऑफिस से आने में सुरेश को काफी देर हो चुकी थी। रात के नौ बज चुके थे। अभी तो पत्नी दिव्यांका को भी हॉस्पिटल से लेना था। आखिर मम्मी जी हॉस्पिटल में एडमिट है। उसके भाई भाभी अभी शाम को ही पहुंचे हैं, इसीलिए दिव्यांका सुबह से उनके पास है। फटाफट सुरेश ने हॉस्पिटल पहुंचकर दिव्यांका को वहां से ले लिया और घर के लिए रवाना हो गया। दिव्यांका और सुरेश को बहुत जोरों से भूख भी लग रही थी, पर दोनों ही चुप थे। पता नहीं आज खाना बनाने वाली शीला नहीं आई होगी, आती भी क्यों? आखिर दिव्यांका की तेज जबान ने उसे मजबूर कर दिया था न आने के लिए। बस इतनी सी बात पर कि उसके हाथों से रसोई में पानी फैल गया था। कितना कितना भला बुरा कहा था दिव्यांका ने उसे। माना कि शीला घर में काम करती है, पर इस कदर किसी को सुनाने का हक तो नहीं था। जब से घर में मॉड्यूलर किचन बना है, दिव्यांका का दिमाग बस आसमान में ही घूमता रहता है। आखिर पूरी रिश्तेदारी में उसका ही किचन था जो मॉड्यूलर था, जहां सारी सुख सुविधाएं थी। बस उसे लगता है कि किसी का स्टैंडर्ड उससे मैच नहीं करता, इसीलिए जिद करके घर में काम वाली भी रख ली, जबकि घर में ले देकर तीन सदस्य ही थे, दिव्यांका, सुरेश और सुरेश की अम्मा। वो ये भी भूल गई कि वो एक मध्यवर्गीय परिवार की सदस्य है और ये किचन किस्तों पर बना है, जिसकी किस्तें अम्मा की पेंशन से जाती है। खैर, जैसे ही दिव्यांका और सुरेश घर में घुसे तो पूरा घर खाने की खुशबू से महक रहा था। अचानक सुरेश ने खुश होते हुए कहा, यार ये खुशबू तो जानी पहचानी है, जरूर आज अम्मा ने खाना बनाया है। सुनकर दिव्यांका का दिमाग खराब हो गया। जरूर अम्मा जी ने मेरी रसोई की ऐसी की तैसी कर दी होगी। मन ही मन ये सोचती हुई दिव्यांका रसोई की तरफ दौड़ी। देखा तो अम्मा रसोई के बाहर की तरफ खुली जगह में खाना पका रही थी। पीछे पीछे सुरेश भी आ गया। उन दोनों को देखते ही अम्मा जी बोली, अरे तुम दोनों आ गए, शीला तो आज नहीं आई थी और तुम लोगों को बहुत देर भी हो गई थी, तो मैंने सोचा कि सुरेश कितने दिनों से कह रहा है कि अम्मा के हाथों की रोटी खानी है, वो भी चूल्हे वाली, तो मैं आज ही बना देती हूँ। अब चूल्हा तो कहाँ घर में था, इसीलिए ये ईंट रखकर जैसे तैसे इसे जलाकर ये रोटियां सेकी है। फटाफट तुम दोनों हाथ मुंह धोकर आ जाओ, मैंने खाना बना दिया है।
अम्मा जी अपने पसीने पोंछते हुए बोली, अम्मा जी आपको किसने कहा था ये सब करने के लिए? हम आ रहे थे ना, आकर बना देती खाना, थोड़ा सा सब्र भी नहीं हुआ आपसे। अचानक दिव्यांका ने कहा तो अम्मा जी दिव्यांका की तरफ देखने लगी, फिर थोड़ा संभल कर बोली, बहू मुझे लगा कि तुम लोग भूखे आओगे तो कम से कम तुम्हारे लिए खाना बना दूं। अब मुझे तुम्हारे ये नए चूल्हे जलाने तो आते नहीं, इसीलिए आपने मेरी नई रसोई की ऐसी की तैसी कर दी, पूरी रसोई गंदी करके रख दी। आपको पता भी है इसे बनाने में कितने पैसे लगते हैं, कितना महंगा किचन है हमारा। कितने ही स्टैंडर्ड से रख लो, लेकिन आपको लो स्टैंडर्ड में रहने की आदत है। ये तुम क्या कहे जा रही हो दिव्यांका? अम्मा ने कितने प्यार से खाना बनाया है, सिर्फ इसलिए कि उनका बेटा उनके हाथ का बना खाना खाना चाहता था, और तुम हो कि उन्हें दो बातें सुना रही हो। वैसे भी ईंट रखकर ही तो खाना बनाया है, वो तो अभी हट जाएगी। और दूसरी बात, खाना किचन के बाहर बनाया है तो तुम्हारा किचन गंदा कैसे हो गया? एक तो अम्मा ने तुम्हारे लिए खाना बना कर रखा है, ऊपर से तुम, मैंने तो नहीं कहा था उन्हें मेरे लिए खाना बनाने के लिए, आ तो रही थी ना मैं, कोई भूखे थोड़ी ना मर जाते इतनी देर में। क्या तुम्हारे स्वाद के चक्कर में अपने किचन को खराब कर दूं? जब देखो किचन किचन करती रहती हो। तुम ये भूल गई कि अम्मा ने ही ये किचन बनाने के लिए पैसे दिए थे, फिर भी तुम ये सब हरकतें कर रही हो। क्या अम्मा कभी अपने हाथों से खाना बनाकर मुझे नहीं खिला सकती है? क्या तुम्हारे इस किचन के चक्कर में मैं अम्मा के हाथ का स्वाद हमेशा के लिए भूल जाऊं? तुम्हारे लिए इंसान जरूरी है या किचन? मेरे लिए तो मेरा किचन ही जरूरी है बस। गुस्से में दिव्यांका पैर पटकती हुई अपने कमरे में जाकर बैठ गई। ये देखकर अम्मा जी की आंखों में आंसू आ गए, पर वो कुछ नहीं बोली और चुपचाप अपने कमरे में चली गई। वहीं सुरेश को बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था कि आखिर दिव्यांका ऐसी पागलपन वाली बातें कैसे कर सकती है। वो भी चुपचाप कमरे में जाकर बिना चेंज किए ही लेट गया। उस रात किसी ने खाना नहीं खाया। दूसरे दिन दिव्यांका के लेट नींद खुली। उठकर जब वो अपने कमरे से बाहर आई तो देखा सुरेश ऑफिस जाने के लिए तैयार था और अम्मा जी और सुरेश चाय के साथ ब्रेड खा रहे थे। जैसे ही सुरेश की निगाह दिव्यांका से टकराई, सुरेश ने कहा, फिक्र मत करो, तुम्हारे किचन में हमने कुछ नहीं किया है, चाय मैं बाहर से खरीद कर पी रहा हूँ, और चुपचाप अपनी चाय पीने लगा।
चाय पीते ही अम्मा से बोला, अम्मा आप भी जल्दी से तैयार हो जाओ ताकि आपको मौसी के घर छोड़ दूं। कम से कम ये तो तसल्ली रहेगी कि मेहमान नवाजी की खातिर ही सही वो आपका दोपहर का खाना तो खिला ही देगी। उसके पास मॉड्यूलर किचन ना सही, संस्कार तो है। शाम को ऑफिस से आते समय मैं आपको वहां से ले लूंगा। अब दिव्यांका से कुछ कहते न बना, इसीलिए चिढ़ते हुए अपने कमरे में वापस जाकर बैठ गई। थोड़ी देर बाद दरवाजा बंद होने की आवाज आई। तब बाहर आकर देखा तो सुरेश और अम्मा जी रवाना हो चुके थे, कुछ भी बोल कर नहीं गए। यही सोच सोचकर दिव्यांका का सिर दर्द होने लगा था। वापस अपने कमरे में आकर लेट गई। थोड़ी देर बाद दरवाजे की घंटी बजी। उठकर दरवाजा खोला तो देखा सामने भैया भाभी खड़े थे। वो हैरान होती हुई बोली, अरे भैया भाभी आप लोग यहाँ पर, फिर मम्मी के पास कौन है? पापा है ना उनके पास। आप पापा को मम्मी के पास अकेले ही छोड़कर आए हैं। अगर उन्हें किसी चीज की जरूरत पड़ी तो हाँ तो हॉस्पिटल वाले संभालेंगे, तुम फिक्र मत करो। दरअसल तुमने अपना मॉड्यूलर किचन बनवाया है ना, तो मैं उसी को देखना चाहती थी। मैं भी सोच रही हूँ बस इस तरह का किचन मैं भी बनवा लूँ। अपनी भाभी के मुंह से इस तरह की बातें सुनकर दिव्यांका हैरान रह गई। फिर भाभी को लगभग डांटते हुए बोली, भाभी मम्मी हॉस्पिटल में है और आप किचन कैसा बनवाना है ये सोच रही हैं। आपको मम्मी की बिल्कुल भी परवाह नहीं है। सही कहा है किसी ने, बहू कभी बेटी नहीं बन सकती। आप में तो बिल्कुल भी संस्कार नहीं है। अरे संस्कार तो छोड़ो, नैतिकता के कारण ही अपनी सास का थोड़ा ध्यान रख लेती। अपने बूढ़े सास ससुर को हॉस्पिटल में अकेले छोड़कर आई हैं। भाभी को कहना कितना आसान है ना, पर ये बात तुम पर भी लागू होती है क्योंकि तुम भी किसी की बहू हो। अचानक से सुरेश ने घर में आते हुए कहा तो दिव्यांका का ध्यान दरवाजे की तरफ गया। तुम्हारे कारण कल मेरी अम्मा की आंखों में भी आंसू आए थे। कल मेरी अम्मा भी भूखी सोई थी। तब ये संस्कार कहाँ गए थे? अरे संस्कार को तो छोड़ो, थोड़ी नैतिकता तुम भी तो दिखा देती कि अम्मा बुजुर्ग औरत है। अब दिव्यांका से कुछ कहते न बना। ये देख करके उसके भाई ने कहा, दिव्यांका तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। ये ईंट गारे से बने सामान को तू इंसान से तोल रही है। मैं भी जब यहाँ आता हूँ तो मम्मी के हाथ का बना हुआ खाना खाता हूँ, इसमें गलत क्या है? तुम्हारा मॉड्यूलर किचन माँ बेटे के प्यार पर भी भारी पड़ गया और तुमने इतना कुछ सुना दिया उन्हें। ये तो अच्छा हुआ कि सुरेश अम्मा जी को मौसी के पास पहुंचाने से पहले हॉस्पिटल मम्मी से मिलवाने लेकर आए थे और हमें ये बात पता चल गई। अगर ये बात मम्मी को पता चलती तो उन्हें कितना दुख होता। भाई की बात सुनकर दिव्यांका आज अपनी ही बातों से शर्मिंदा थी और उसने हाथ जोड़कर सुरेश से माफी मांग ली। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा दोस्तों, हरि बोल।